मंधना का फॉर्म जो है अभी बहुत ज़्यादा खराब चल रहा है। क्या उनको कैप्टन वीसी किया जाए या फिर सीधे टीम से ड्रॉप किया जाए, उनके ऊपर भी हम लोग बात करेंगे और एक ज़बरदस्त टीम बनाने का भी प्रयास करेंगे। तो मेरे भाई Bangladesh women versus India women's का मैच अगर यदि आप खेलना चाहते हो या मुकाबला जो बांग्लादेश के घर पे खेला जाएगा, इंडिया वोमेन्स जो है बांग्लादेश वोमेन्स के घर जा रही है, वहाँ पर खेलेगा, जहाँ पर स्पिन को कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा मदद है फास्ट की तुलना पे देखा जाए तो। वैसे इंडिया मजबूत है लेकिन बांग्लादेश हाल फिलहाल अच्छी क्रिकेट खेल रही है, तो एक सेफ सटीक टीम हम लोगों को बनाना है। लेकिन पहले गेंदबाजी इंडिया करेगी तो डिफरेंट टीम बनेगा, पहले बल्लेबाजी करेगा तो बिल्कुल अलग टीम बनेगा। तो उनके ऊपर भी हम लोग बात करेंगे। ज़बरदस्त मैच आपके लिए हो सकता है, बस वीडियो में बने रहो, छोटा वीडियो होगा, काम का वीडियो होगा, ज़बरदस्त प्रॉफिट देकर जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर यदि इस मुकाबले को आप खेलना चाहते हो तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना, क्योंकि वहाँ पर मिलेगा आपको फाइनल टीम, जिस टीम से मैं खुद खेलता हूँ। इनके अलावा जीएल का team, pitch report, playing 11, यानी एक ज़बरदस्त टीम बनाने के लिए जितने चीज़ों की आवश्यकता होती है सारा कुछ मैं लाइनअप के बाद टेलीग्राम चैनल पे शेयर करता हूँ। तो आपको ज्वाइन करना किस प्रकार है, तो मेरे भाई हमारा टेलीग्राम चैनल आपको इस प्रकार से दिखाई देगा, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं जो हूबहू आपको Domestic Playing11 नजर आएंगे, उनसे आपको बचना है। ओरिजिनल चैनल वीडियो का डिस्क्रिप्शन लिंक या फिर कमेंट फर्स्ट पे ही टेलीग्राम चैनल का लिंक पिन किया गया होगा, उनकी सहायता से जुड़ोगे तो ये ओरिजिनल चैनल पे चले आओगे। यहाँ पर बिल्कुल फ्री टीम प्रोवाइड किया जाता है। तो मेरे भाई दोनों टीम जो है लास्ट मुकाबला 2022 में खेली थी, जहां पर इंडिया वोमेन्स ने उनसठ रनों से विन किया। यह मुकाबला भी विन इंडिया को ही करना चाहिए। क्या रहा था इस मुकाबले पे सारा कुछ देखेंगे। इंडिया वोमेन्स की तरफ से यहाँ पर शेफाली वर्मा, स्मृति मंधाना दोनों ने जबरदस्त शुरुआत दिया, कोई पचपन तो कोई सैंतालीस और वन डाउन आई जीमा रोड्रिगोज ने भी पैंतीस का योगदान दिया था। तो इस प्रकार से रहा था। बांग्लादेश की तरफ से किसने क्या किया, रुमाना अहमद ने तीन विकेटें ले गए। ये स्पिन गेंदबाजी करती है, स्लोवर का इस्तेमाल करते हैं, एक दो ओवर ये डालने की क्षमता रखते हैं, लेकिन वो डेथ ओवर में डालते हैं, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सलमा खातून अच्छा खासा स्पिनर है, बल्ले से भी योगदान देने की क्षमता, एक विकेट ले गए। एन अख्तर की बात की जाए, बढ़िया ये भी यहाँ पर दो ओवर में छब्बीस देंगे, लेकिन इनके ऊपर थोड़ा सा खास ध्यान रखना चाहिए। बाकी लक्ष्य का पीछा करने उतरी यहाँ पर एफ हाक्यू ने तीस, इनके अलावा एम खातून जो कि आक्रामक बल्लेबाजी के लिए जाने जाते हैं, इन्होंने इक्कीस का योगदान दिया। एन सुल्ताना सबसे बेस्ट विकेट कीपर, बांग्लादेश का कोई ज़बरदस्त फॉर्म में यार अच्छा कर रहा है तो एन सुल्ताना का नाम आता है, जिन्होंने छत्तीस का योगदान दिया। बाकी कोई कुछ खास नहीं कर पाया, तो इनका नतीजा रहा कि इनकी टीम भी खास नहीं की और उनसठ रनों से हार का सामना करना पड़ा। इंडिया की तरफ से हमेशा दीप्ति शर्मा गजब की गेंदबाजी करते, यहाँ पर भी इन्होंने दो विकेटें ले गए। रेणुका सिंह एक विकेटें ले गई। रमेश्वरी गायकवाड़ अच्छी गेंदबाजी की, हालांकि विकेट ले गई। पूजा वस्त्राकर पहले गेंदबाजी पे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, जहां पर डेथ का भी कारोबार ये संभालती है।
सेन राणा सेकेंड गेंदबाजी पे अच्छा खासा ये कर सकती है, क्योंकि जिस तरह से गुगली का इस्तेमाल करती है वहाँ पर बल्लेबाज बड़े शॉट भी लगाने का प्रयास करेंगे और इनको विकेटें दे देंगे और एस राणा अच्छे खासे फॉर्म में भी चल रहे हैं। शेफाली वर्मा यहाँ पर चार ओवर कर गई, पार्ट टाइम ये गेंदबाजी करती। अगर यदि ये पार्ट टाइम गेंदबाजी की तो कैप्टन वाइस इनसे बेहतर कोई नहीं हो सकता, क्योंकि इनका तो फिक्स है कि ओपन आएगी। तो दोस्तों यहाँ बात किया बांग्लादेश वोमेन्स का लास्ट मुकाबला वो श्रीलंका वोमेन्स के खिलाफ खेल के आ रहे, क्या रहा इनकी गेंदबाजी। लास्ट के तीन गेंदबाज ने आर खान जो कि लेग स्पिन गेंदबाजी करते, नाहिदा अख्तर बहुत बढ़िया ये भी स्पिन गेंदबाजी कर लेते, एक विकेट, एफ खातून यहाँ पर एक विकेट ले गए। बल्लेबाजी में किसने क्या किया, एस मोस्ट्री जो कि कभी कदार पार्ट टाइम गेंदबाजी के लिए जानी जाती है। इनके अलावा इनके विकेट कीपर कैप्टन साहब इकतीस का योगदान दिया, ये हमेशा बेस्ट करती है। तो इस प्रकार से इनका लास्ट मुकाबला रहा, श्रीलंका के खिलाफ भी इन्हें हार का सामना करना पड़ा। यही बात की जाए दोस्तों इंडिया वोमेन्स का, तो यहाँ पर सेमीफाइनल मुकाबला लास्ट ये खेली थी ऑस्ट्रेलिया वोमेन्स के खिलाफ, यहाँ पर हारी इंडिया वोमेन्स, लेकिन जबरदस्त इन्होंने फाइट भी किया था, आपको याद होगा। तो शिखा पांडे दो विकेटें लेगी, दीप्ति शर्मा और राधा यादव को एक एक विकेट यहाँ पर मिला था। बल्लेबाजी में किसने क्या किया, तो जीमा रोड्रिगोज ने अच्छा यहाँ पर तैंतालीस का योगदान दिया, आक्रामक बल्लेबाजी कर रही थी। हरमत कौर की बात की जाए तो हरमनप्रीत कौर यहाँ पर बावन का योगदान, दीप्ति शर्मा बीस। एक वक्त ऐसा लग रहा था कि इंडिया विन कर जाएगी और दुर्भाग्य तरीका से हरमनप्रीत कौर का रन आउट यहाँ पर इंडिया को सेमीफाइनल से बाहर का रास्ता दिखा दिया। तो मेरे भाई वो बात की बात गई, अब क्या करना है, बेस्ट कॉम्बिनेशन बनाने का प्रयास करेंगे। लेकिन इससे पहले अगर यदि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो बहुत सारे प्रॉफिट से दूर जा रहे हो, बहुत कुछ मिस कर रहे हो, तो हमारे चैनल को आपको बिल्कुल सब्सक्राइब कर लेना चाहिए। इनके अलावा कुछ जानकारी लेना हो इंस्टाग्राम पे भी मैसेज करो, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई देता हूँ, वो भी बेहतर तरीका से। दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे इंडिया वुमेन्स पहले गेंदबाजी करेगा तो क्या हमारा टीम होगा, तो हमारा टीम में फर्स्ट गेंदबाज, सेकेंड गेंदबाज, थर्ड गेंदबाज होगा यहाँ से, ये चौथा भी गेंदबाज हमारे होगा और पांचवा के रूप में देखा जाए तो यहाँ पर कौन खेलती है, ये एक दिलचस्प बात होगी। अगर यदि कंजुलिया खेलती है यहाँ पर स्पिन गेंदबाजी करती तो मैं इनको पिक करूँगा। इनके अलावा दोनों ओपनर को कवर करूँगा, बाकी कुछ नहीं करूँगा। ये इंडिया वुमेन्स की पहले गेंदबाजी का टीम है। इन सुल्ताना को यहाँ से मैं पिक करूँगा। इनके अलावे यहाँ से देखा जाए तो किन्हीं अन्य के ऊपर नहीं जाऊँगा, इस खातून के ऊपर जाऊँगा। इनके अलावे यहाँ से देखा जाए तो इन अख्तर को भी मैं यहाँ से पिक कर सकता हूँ, या फिर इनका एक्स्ट्रा बल्लेबाज जो होगा एम खातून और एफ हाक्यू, इन दोनों के ऊपर भी चाहो तो आप जा सकते हो, सिर्फ बल्लेबाजी के तौर पे पिक करोगे तो। ये मान करके इंडिया ओपनर से फिनिश कर देगी तो ऐसे स्थिति में इन दोनों को भी कैप्टन भाज दे सकते हैं या फिर गेंदबाज के ऊपर जा सकते हैं। स्मृति मंधाना का फॉर्म थोड़ा सा खराब चल रहा है, इस बात को ध्यान रखना, हालांकि सामने की टीम कमजोर ये तय है।
अब यहाँ पर बात आती है कि भैया अगर यदि इंडिया वुमेन्स पहले बल्लेबाजी करेगा तो क्या हमारा टीम होना चाहिए। तो सबसे पहले पहले बल्लेबाजी करेगा तो इनका एक्स्ट्रा दो बल्लेबाज लेंगे, दो एक्स्ट्रा गेंदबाज को कम करके वो आएगा जीमा रोड्रिगोज और यहाँ से आएगा हरमनप्रीत कौर। अब इस स्थिति में बांग्लादेश वुमेन्स पहले गेंदबाजी करेगा तो इनका दो बल्लेबाज कम करके इनका दो गेंदबाज लूंगा, वो गेंदबाज कौन सा होगा? अगर जो देखो आर खान खेलेगा तो बढ़िया लेग स्पिन गेंदबाजी करता है, ये भी हमारे टीम का हिस्सा होंगे। नहीं तो यहाँ से एन अख्तर तो आएगा, ये तो तय है। इनके अलावा यहाँ से एस खातून, या फिर देखो ये काफ़ी फास्ट गेंदबाजी करती है मरूफा अख्तर, ये डेथ में भी डालेगी फास्ट में भी डालेगी, तो यहाँ से मैं मरूफा अख्तर को पिक कर लूँगा। कैप्टन वीसी ऐसी स्थिति में हमारा दीप्ति शर्मा, हरमनप्रीत कौर यहाँ से हमारा बीसी हो जाएगा। तो मेरे भाई फिलहाल के लिए ये टीम सेव कर लो, ये टीम हमारा है जब इंडिया वुमेन्स पहले बल्लेबाजी करा उस बेसिस पे। बाकी लाइनअप के बाद टीम पे चेंज होगा, हमारे भी टीम पे चेंज होगा, तो सारा कुछ टेलीग्राम पे शेयर करूंगा, वहां पर आपको जुड़े रहना है। तो आशा करते लक्ष्मी माँ बिसरी माँ ओल भगवान की कृपा से हम लोगों का रिजल्ट बेहतर जाए, सारे लोगों पे सरस्वती माँ की कृपा बनी रहे, इसी उम्मीद के साथ वीडियो को भी समाप्त करता हूँ।